हेलो गैज गुड मॉर्णिंग देव कुपी उत्रक्रण में आपका सुरते थेकारेच हेलो गैज कैसे हो आपको दिखाऊंगा गाम से हल्दवानी का सबर का व्यूज किर्पिया मेरी चैनल पर बने रहे हैं मेरी वीडियो अच्छी लेकर दो लाइक करें और चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें बैल आइकन ओन करें चैनल बाहर चलो चलते हैं आपको दिखाते हैं गाहों से हल्दवानी का सबर हेलो गाईज हम घर से आगे उपर को और यह उपर पहुंचकी आधी रास्ते में उपर सड़क हैं प्राइब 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 अब चलते हैं जारी व्यादा बाहर पहाड़ तो प्राइब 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 कि अधर से आपको मिलेंगे तारे चीड के पेड़ के जंगल है था इस बहुत फंड़ी हवा आपनती है गर्मी के तैम पे तीन वाले पेड़ दिख रहे ना यह तो चीड के पेड़ हैं तो इतना शांदा गर्मी के टैम पे यहां फंडी हवा निया जरूर आई हीगा जरूर के पेड़ को चीड की ते कि अधर स्वारी वाली गाड़ी हमारे आगे से जा रिया जंगल के बिचो बिचो बिच अगते हुए हम जा रहे है हाँ जा रहे हैं जागरे हैं यहां चंगवानी रंग भी रंगे फूल खिले हैं मोग भी भूलो जैसे आजाए इतर बार यहां जो जाएगा फिर कैसे जर जर जरते हुए जरने मंको लगे हरने वीडियो में आगे देखो बहुत है बाँस के जंगल यह बाँस के पेड़ हो इसमें तो बहुत है थंडी हवा बिंती है और यहां काफल भी होते हैं आज यहां तो पानी की कमी नहीं जी बाँस के पानी होता है और ठंडी हवा मिनती है इधर यह बाँस के पेड़ होगे बाँस के पेड़ होगे यह बाँस के पेड़ होगे काफल होगे सब किसम के पेड़ मिलेंगे आपको नहीं करें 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 कि देखो यह बांस के पेड़ और बनास के पेड़ है अभी फोल आरकेश में और यह है इसकूल के बच्चे हैं इसकूल जा रहे हैं अभी मॉर्णिंग के टाइम पर क्योंकि यहां गाउमा बहुत पैदल जाना बढ़ता है स्कूल वह दूर दूर से आते हैं हां दो किलोमेटर पांस किलोमेटर तीन चार किलोमेटर इसे इसे दूर से आते हैं पैदल क्योंकि गाउम में साधन होती नहीं पहाड़ों पर है यह ब्रॉश का पेड़ है देखो गईज प्रॉश प्रॉश झाल झाल गैस देखो हम पहुंच के बार रखो ना यह उपर स्कूल है और इधरी आते हैं बच्चे स्कूल पढ़ने चलत तक का स्कूल है इधर और नीची स्कूल भी है छोटा से सुमंदिर स्कूल पच्चू है इधर है स्कूल है गाईज तो बता से है राड़ा स्मी के नंगिप मेरे वीडियो कैसे लगिए आपको यहां का व्यूज कैसा लगा प्लीज कमेंट पर जरूर बताईएगा सारे बच्चे स्कुल के सारे पैदल या पर मेरे बच्चे स्टार्ट हो गया देवदार की जंगल यहां बहुत बड़ी बड़ी पेड़ होते हैं बहुत ठंडी हुआ मिनती हीता है कर्मी का तो असासी नहीं होता है यह एक उपसूरत देव भू में उत्राइक हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हम पहुंद के तौला देवी यह मंदित में तौला देवी का तो बहुत अच्छा मंदिर है दर आप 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 कि यह जो गए हम चलते हैं अब कि देदर के पहाड़ों के की बीच होते हुए कि यह कुछ सुरग नजारा देव भूमी उत्रा खेंड हुए हम पहुंचके अपले कान से तोड़ा जोड़ा है आप पीच्छे आप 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 पहुंचके कापली खान आप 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 मुझा बच्ण कने लिए पंचने वाले हैं काफ रिखान हम पहुंच के काफ लिखान यहां से हल्दवानी 132 किलोमेटर है इधर से बाएं हाथ में शड़क कटी है तो चंपावर पनोली के लिए करके लिए देरी किलोंटर है दो इंचल आधर पना अपया झाएं Console. कि दूस्च के लिए इसलियर के लिए, परती सुट्ड़क करें विरें किलो है इसलिश्च के दोत्टमृक करते हैं किलोमेटर है आधर सॉर। इस देखो किते सुन्जर संदर पहाड़ है और हर्याली और केदर इस सारे बांस के जंगल है इस देखो आगे जो सामने पहाड देग रहा है ना वाइट कलर का यह है हिमालय परवत यहां से साथ दिखता है यह हिमालय परवत वाइट कलर के दिख़ी वहां ब्रब बिग रहा है अब गैस आपको वीडियो मेरी कैसी लगी प्लीज कमेंट पर जरूर बताईएगा और इधर से हल्दवानी 130 किलोमेटर है अलमोडा 40 किलोमोडा आप दोला 13 किलोमेटर गैज हल्दवानी 130 किलोमेटर ताही करने में लगबग 3-4 घंटे और लगेंगे इसमें गैस यह है पहाड का कुफशूरत नजारा गोरी तेरा गाम बड़ा प्यारा मैं तो गया मारा आखे यहारे उस पर रूप तेरा साधा चंद्र मजु आधा अजय देखो यह बांच के जंगल अचा आ रहा हरे आली गैस यह देखो पहाड़ों का खुबसूरत नजारा एह हरे हरे बांच के पेड़ है इधर हम आ चुके हैं गैंगेट ते हो गईज को सामने से कुट्व आगे और भागे हुई हुई कर देवदार के पेड़ और बांच के पेड़ मिलेंगे आपको सारी जंगलों में जंगलों से होके से अ wham कर देड़ बांच के पेड़ और देड़ में लि संगलों में जिह कोईड़ भास दो कर देड़ हो जेकित कर दो करें देखो हम पहुंचके गुरडबांच एक छोटा सा मार के नहीं दर गुरडबांच में यह आगे सामने यह तैसिल भी दिखाऊंगो माँ आपको अभी साल चीड के पेड़ बांच के पेड़ और देवदार के पेड़ भी हैं पड़े लम्मे लम्मे पेड़े होते हैं इदर अगा अगा यह बना स्रीफ रहे हैं यह है तैसे है अगा देखो हम पहुंच गया आठोला यहां से जागिस्वर तभी सड़क कट रहे हैं नीचीश से जागिसर बड़ा धाम है इदर जागिस्वर दर्शन करने के लिए सब लोग आते हैं तेर्थिस तलेब मीज़ बना से जागिस्वर तेर्शन करने के लिए 5тव थागिस्वर प्रूला यह बना से जागिस्वर लोग बना शबते हैं तो झाल जागिस्वर दोलेगी सब कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि इदर से जंगल और स्टार्ट हो जाते हैं अज़िए कि अज़िए कि अज़िए जाना पड़ता है इदर ठंडी ठंडी हवा चलती है मैं देखते हैं इदर से देहरादून 421 किलोमेटर देहरादून है क्या आगे से आर्मी वाले की गाड़ी आरेके पैस देखो अभी यहां जोगों नहीं है आगे गाड़ी वाले दिबड देखी गया इसने फ्लेट भी सकती है गाड़ी और यहां गाड़ी बैक कर दी हम ने आर्मी वाले गाड़ी को साइड दे दी गाड़ी निकल गी आर्मी वाले के अब हम चलते हैं आगे की ओर पैस देखो यह सारे चीड के पेड़ है इदर ठंडी ठंडी हवा आती करें है करें हम आ चुके हैं पन्वा नौला छोटा मार्किट है इसे भी बड़ा मार्किट फिर अल्मॉड़ा है करें देखो गाई यह सबस्ब बहुत भीड़ भी रहती है सारे गाड़ियां इंदर खड़ी रहती है जो गाउं से आते हैं सारे अल्मॉड़ा के लिए और यहीं स्टॉप है इनका नास्ता पाने करके यहां से जाते हैं फिर अल्मॉड़ा जागनाथ स्वीट एंड रेस्टोरेंड है यह सब्सक्राइब बैंक गरते हो इतनी जगों भी नहीं होती है पाहड़ों में इदर उदर गाड़ी लगाए रहते हैं हुआ हो और हम पनर नासे चले आगी हुआ है अ हुआ हैét अ देखो गाइज आप चलते हैं यहां से अल्दवानी के ओर देखो गाइज यह साथ चीड के जंगल है इतर यह हम आगे निकल गए पन्नोनोला से देखो यह यहां बहुत बड़ा मंदीर है देखो मंदर के आरा है और कि अधर का बलागर है कि देखो हम मंदी से तुरह आगे आगे इस सारे चीड के पेड़ है इदर वीच भी जंगल से होते हुए निकली है सड़क अभी सुभी के टाइम है इसमें पूड़ा ट्रैफिक कि थोड़ा कम रहता है इसमें कि अधर कि अधर कि अधर कि यहां से जाने का मन नहीं गरेगा कि देखो लाइज हम पाहुंच के पीचु भी जंगल से उत्ते हुए खुब्सूरस वादियां हम पहुंच के तोली यहां गाम का नाम है गैस तोली कि अधर चोटी दुकाने भी हैं तोली तोली का गाम लगता है गाईज कि अधर वो इस वो पसारा पहाड़ है कि अधर्याली हे पेड़ को रहे हरे पेड़ मॉर्णिंग टाइम है खुमने का और ही मज़ा है वाद सुद्ध एकदम अच्छे अच्छी हवाद मिलती एक हुआ और यह देखो गैज अधर मॉर्ण जाने वादे सवारी भी खड़ी है इतर अ कर दो आपको पहाडों में हर जगो मंदिर मेलीगा आपको हर जगो हर पाज किलो मेटर में हर दो किलो मेटर में आपको मंदिर जरूर मिलीगा अभी तो बोलते हैं इसको देव भूमी उत्राखंड में देखो एक किलो मेटर के अंदर ही अंदर ही अंदर ही आ गया है मंदिर हनमान जी का मंदिर है भी जानके हैं हम पहुंच गें पिटसाल का एरिया चालो हो गया गईच यह बसे चालो होगी यह बसे चालो होगी यह बिली पिथोड़ागर वाली बसे हैं साहिट नहां होई है दिखोगईच रोडवीच हम पहुंच के चिताई मंदिर है यह इदर है गोल्जू का मंदिर है हम पहाड के पास पहुंच गें पहाड के वीचुबीच होते हुए हम पहाड का दिख रहा है यह जो सामने पहाड दिख रहा है न सारे अंग्मुडा है मार गेठ है धारना हो लायाज्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अजिलात अर्मालों पहसने है तंग आपने तीन किलो मेटर बाग की ए कर दो यह हो गये मारगेट धार नो लगा यहां से आपको सब जगों की गाड़ी मिलेगी भी अल्द्वानी के लिए बस उगरोगा छोटी टैक्सी उगरोग सारी मिल जाएगी अल्मोडा मार गड़ाया निया साइथ अल्मोडा की रास्ते से नहीं जाएंगे हम इदर से अल्द्वानी के लिए आगे से कट जाता है यह धरन ओला मार गड़्ट देखो गईज यह सारे टैक्सी वाले खड़े हैं चोटे टैक्सी वाले एल्टू वाले सवाले ढॉड़र है इदर अल्द्वानी के लिए अब बस भी लगी है अल्द्वाने के लिए योग के जिरो वन जुए हम यहां रुके नहीं सीदे चलते हैं यहां कुछ काम है नहीं हमारा भी कि हम पहुंच के बाबा दीम करोली के चिदाम में अल्मुडा मार्क पर नैनिताल से लगबग सत्र किलो मेटर और भावाली से नौ किलो मेटर की दूरी पर है लगबग हल्दवानी से 36 किलो मेटर पड़ता है बाबा नेम करोली केची धाम चलो हम चलते हैं आगे हल्दवानी की ओर यह मेरी चैनल को बने रहे हैं यह हम पहुंके गई हल्दवानी मार्क इट वे थोड़ा से दूरी और है मार्क इट में पहुंच गी बने रहे हैं मेरे वीडियो पे गई जी है हल्दवानी मार्क इट वे थोड़ी दूरी पांक ही है हम पहुंच गई कार्ट गुदाम रिप्वेश टेशन के पास से होकर जा रहे हैं आगे में मार्क इट के ओर अधर यह जब इविनिंग का टाइम है और देखो गई हम जा रहे हैं तोड़ा आगे-पैट और पंप सामने आ गया अधर से दिल्ली लगवग आपका 200 किलोमेटर बरेली 103 किलोमेटर हल्द वाने से गाइस दोखो हम मार्केट में पहुंचने वाले हैं अब बने रहना मेरी वीडियो पे प्लीज लाइक करना शेयर करना और कमेंट करना मेरी वीडियो कैसी लगी तो जरूर बताइएगा कमेंट में अब बताना कौन कौन हल्द वाने आये हो कि इस कमेंटर में बताना क्यादी है क्या हुआ टुप टुप बताना अब बताना कि अब बतान कि अब बतान अब बतान कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो कर दो दो यहाँ रखिअए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो कर दो कि दोट कर ध्मुद दो कर दो कि दो कर दो कि उन्हेंघ म्यून थ rendered मेरा आएट you कि उप्रादाश थे ज जप लॉघ कर दो कि हम पहुंच गें हंद्वानी का रोडवीर इस्टेशन के पास से होके आगे जा रहे हैं ठीक है कि आज का ब्लोग यहीं पर इंड कर रहा हूं मेरा ब्लोग ऐसे लगा आपको इस कमेंट पर जुरूर बताएगा जाओ लाइक एंड से उसक्राइब परें जरूर बैला इंड जरूर बाएएं द्रीक्ट